नमस्कार, आप देख रहे हैं MEDIAHALCHAL, मैं हूं आपके साथ कृष्णा और आज हमारे साथ 2022 के चुनाव को लेकर खास बातचीत करने के लिए निषाद पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव डॉक्टर सूर्यभान यादव जी हैं। जिस तरह से इस समय सियासत चल रही है UTTARPRADESH में, अभी 27 अक्टूबर को सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर और अखिलेश यादव के साथ गठबंधन हुआ और वही ओम प्रकाश राजभर पहले निषाद पार्टी के साथी थे, बीजेपी गठबंधन में थे। तो हमारे साथ निषाद पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं, तो हम इनसे जानने का प्रयास करते हैं जिस तरह से अभी गठबंधन हुआ ओम प्रकाश राजभर और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के साथ, तो इसको लेकर क्या प्रतिक्रिया है आपकी?
देखिए, जिस प्रकार से राजभर जी अपने समाज को भ्रमित कर रहे हैं, अब समाज जागरूक हो चुका है। कभी इधर की बात करते हैं तो कभी उधर की बात करते हैं। अभी इतनी बड़ी रैली उन्होंने पिछले 2017 में किया था, तो सरकार में जो है भाजपा में उन्होंने वोट किया था उनके समाज के लोगों ने। मूलतः जो राजभर है वो भाजपा का वोटर है और उनको ये जब गठबंधन किए तो उनको थोड़ा सा बल और मिल गया। मुझे लगता है कि इस गठबंधन से आ, कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि जो मूल वोटर है, जो राजभर समाज का वोटर है, वो आ, भाजपा को वोट करेगा। इनके नाते भाई 10-5 परसेंट, 15-20 परसेंट भाई समाज में अपना टहल घूम रहे हैं, उतना वोट ये करा ले जाएंगे समाजवादी पार्टी को।
ओम प्रकाश राजभर कहते हैं इस बार खदेड़ा हो गए, सफाया हो गए पश्चिम बंगाल की तरह, उसको आप कैसे इसको देखते हैं, किस तरह से आप लोग लड़ेंगे?
अब उनके बारे में तो आप देख ही रहे हैं, पिछले तीन साल से वो लगातार भाजपा को खदेड़ा रह कर रहे हैं, लेकिन अपना भी सत्ता गंवा दिए, अपने समाज का हित नहीं कर पाए। अगर ये खदेड़ा हो होवे के भाषा छोड़ दिए होते तो शायद इन तीन सालों में अपने समाज का कुछ भला कर दिए होते। मंत्री पद था उनके, और भी लोग मंत्री थे। मैं कह रहा हूँ व्यक्तिगत रूप से अगर वो सौ सौ लोगों का भला करते तो भी उनके समाज के पाँच सौ लोगों का भला हो जाता, लेकिन व्यक्तिगत लाभ में उन्होंने ऐसा किया है, इसका कोई मतलब नहीं निकलेगा।
हम बात करेंगे निषाद पार्टी की। अभी मुकेश सहनी भी UTTARPRADESH में चुनाव कैंपेनिंग लगातार कर रहे हैं, पूर्वांचल में लगातार चल रहे हैं। जिस दिन आप लोग की पार्टी का जनसभा जौनपुर में था, उसके एक दिन बाद निषाद मुकेश सहनी का भी कार्यक्रम जौनपुर के उसी बीआरपी मैदान में था। और मुकेश सहनी हमेशा कहते हैं कि निषाद पार्टी जो है वो टिकट बेच टिकट बेचने का आरोप लगता है, अपने वोटरों को बेचने का आरोप लगता है। आप निषाद पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं, कैसे देखते हैं, क्या प्रतिक्रियाएं होंगी आपकी?
देखिए, निषाद पार्टी की बढ़ती लोकप्रियता को देखकर, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष महामना डॉक्टर संजय निषाद की लोकप्रियता को देखकर, उनके बढ़ते हुए कद को देखकर विपक्षियों में खड़बड़ाहट मच गई है। लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या किया जाए। तो जब कोई रथ निकलता है तो उसके सामने रोकने के लिए तमाम ऐसी बातें होती हैं, कैसे कैसे इन्हें भ्रमित किया जाए। उसी में कुछ लोगों ने स्टिंग ऑपरेशन किया। मैं कहता हूँ उन्होंने कह भी दिया कि मैं चंदे के स्वरूप में कुछ लोगों से कुछ ले लूँगा। इतनी बड़ी पार्टी है, देखिए पार्टी में पैसे की ज़रूरत तो होती है।
अब उसका गलत उपयोग कर रहे हैं कि बेच रहे हैं, ये रहे हैं, वो रहे हैं। मैंने खुद पार्टी को सहयोग किया है। जब पार्टी चलती है तो चलाना तो पड़ेगा ही ना, खर्चा होता है, उसका रैली होता है, इसका भी मतलब थोड़ी ना है कि सब जो है वो मांग रहे हैं अध्यक्ष जी, स्वेच्छा से लोग जुड़ रहे हैं। अभी गोरखपुर में रैली थी सत्ताईस में, हमने देखा वहाँ तमाम रेला लगा हुआ है, तमाम सवर्ण लोग जो उसमें ठाकुर, ब्राह्मण, यादव और सब बिरादरी के लोग आए हुए हैं। ये थोड़ी ना है कि सबसे अध्यक्ष जी पैसे की डिमांड कर रहे हैं, कुछ नहीं है। ये रोका जा रहा है, उनको भ्रमित किया जा रहा है, उनकी छवि को धूमिल किया जा रहा है कि किस हिसाब से हम उनकी छवि को डाउन करें। लेकिन सब समाज जाग चुका है। और मुकेश सहनी जो, मैं ये कहता हूँ कि अगर उन्हें विरोधी करना है किसी चीज़ का तो पहले बिहार में क्यों नहीं आरक्षण लागू करा देते? बिहार में तो सत्ता शासन में है मुकेश सहनी जी। अगर उनको ये लगता है कि हम शासन सत्ता से UTTARPRADESH में आके लड़के इन्हें आरक्षण दिलवाएंगे, तो पहले बिहार में मंत्री पद त्याग दें। सत्ता का लालच जिसको है वो देखिए, हमारे अध्यक्ष जी ने तो तमाम बात रिफ्यूज कर दिया था कि जब तक आरक्षण नहीं हमें कोई पद नहीं चाहिए। तो आश्वासन मिलने के बाद, शीर्ष नेतृत्व के बाद मैं खुद साक्षात उनके साथ गया हूँ, रात रात में मीटिंग हुई है केंद्रीय गृह मंत्री जी से, नड्डा साहब से, सबने आश्वासन दिया कि हम आरक्षण देंगे, लेकिन हम आरक्षण देते हैं तो अधिकारी उसको स्टे कर देते हैं। तो हम प्रॉपर कैबिनेट में ला के ऐसा करेंगे कि स्टे ना होने पाए।
इस चुनाव के पहले आरक्षण हो जाएगा, मिल जाएगा कि फिर 22 के बाद?
संभावना है, संभावना है, संभावना है, आश्वासन भी है कि हो सकता है इसी कैबिनेट में बैठते ही आरक्षण का मुद्दा हल कर दिया जाए। और मैं दूसरे लोगों से कहूँगा कि जो बिहार से आके यहाँ कह रहे हैं, कहने को तो लोग बड़े भाई और छोटे भाई की तरह हैं, मुद्दा भी एक है, तो अगर सेम मुद्दे की लड़ाई है तो क्यों नहीं बिहार में मंत्री पद का त्याग कर दें कि आरक्षण नहीं मिल रहा है, मैं मंत्री पद से इस्तीफा दे रहा हूँ।
यहाँ पर तो एक देखा जाए तो वर्चस्व की लड़ाई लड़ रही है। मुकेश सहनी निषादों के अलग मसीहा बनने का प्रयास कर रहे हैं, संजय निषाद अलग, वो दोनों में एक दूसरे में लड़ाई चल रही है कि नहीं असली मसीहा हम हैं इनके, इसको लेके आप क्या कहेंगे?
ये यहाँ का समाज जान चुका है, आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि डॉक्टर संजय निषाद के पीछे पूरा समाज चल चुका है और सब अंडरस्टूड हैं, सब जानते हैं कि जो बिहार में सत्ता का लाभ ले रहे हैं, अगर इन्हें आरक्षण की लड़ाई UTTARPRADESH में लड़नी है तो पहले बिहार में मंत्री पद का त्याग कर दें, आप वहाँ की सरकार गिरा दें तो हम समझें, तब हम जानें कि वो विरोध कर रहा है आदमी आरक्षण के लिए। ये केवल राजनीतिक गोटी सेक रहे हैं और ब्लैकमेल कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह से हम जो है,
मुकेश सहनी तो इनको अपना बड़ा भाई भी मानते हैं।
हाँ, कहने को तो बड़े भाई हैं भी, हमारे अध्यक्ष जी भी कहते हैं मेरे छोटे भाई हैं, लेकिन मैं ये नहीं समझ पाता हूँ कि जब मुद्दा एक है, सारी चीज़ें एक है, तो अलग से क्यों मुकेश सहनी जी यहाँ कूद पड़े हैं। अगर वो बिहार में देख रहे थे तो बिहार में ही देखते, वहाँ से अपनी आरक्षण की आवाज़ बुलंद करते, वहाँ की आवाम को लेकर UTTARPRADESH में भी आते डॉक्टर संजय निषाद के साथ। लेकिन यहाँ आके अलग अलग एक ही मुद्दे पर दो लोगों का लड़ना, ये शो करता है कि प्रतिद्वंद्विता का भाव मुकेश सहनी जी ने रखा है। और संजय निषाद जी की लोकप्रियता, समाज में उनकी पैठ बहुत आगे है। यहाँ UTTARPRADESH में मुकेश सहनी जीरो है, मैं तो जीरो मानता हूँ। और कुछ लोग तो ऐसे हर जगह लोग होते हैं जो सपोर्ट में चले ही जाते हैं, भीड़ उनकी भीड़ पैसे की होती है हमेशा।
आप जान रहे हैं।
एक सवाल लोगों के दिमाग में हमेशा और चल रहा है, क्या बड़े और छोटे भाई के बीच में एक भरत मिलाप हो सकता है, मिल सकते हैं क्या चुनाव आते आते?
एकदम संभावना है। अगर भाजपा शीर्ष नेतृत्व अभी आरक्षण का मुद्दा सॉल्व कर देती है तो मुझे लगता है कि मुकेश सहनी के पास कोई रास्ता ही नहीं है। उन्हें दंडवत होना पड़ेगा हमारे अध्यक्ष जी के सामने कि अध्यक्ष जी आपने यहाँ अपनी बात मनवा ली और मैं आपका समर्थन करते हुए बिहार वापस जाऊँगा।
क्या एक अगली कैबिनेट में, जो अगली कैबिनेट बनने वाली, क्या उसमें निषाद पार्टी को पंचकुर्सी मिलेगी? क्या उसमें जगह विरोधी तो बोलते हैं कोई पद नहीं मिलने वाला, सिर्फ इनको पीछे पीछे घुमाया जाएगा?
देखिए, परिकल्पना रामराज की है और ये जो लोग कहते हैं ये गलत है। और निषाद पार्टी के साथ, निषाद पार्टी के वोटरों के साथ, इनके समर्थन के साथ UTTARPRADESH में भाजपा गठबंधन की सरकार बनेगी और बहुत अच्छा पद मिलेगा और उसमें कोई कहने की बात नहीं है। अब कितने दिन बचा है, एक कहावत है कि एक नाई से पूछा कि ज, जो है जजमान ने कि हमारे सर पे कितने बाल, तो उन्होंने कहा कि आप रुकिए अभी सामने आएगा। तो ये सब सामने आने वाला है, कितना पद मिलेगा अपने आप समझ में आ जाएगा, लोगों का मुंह बंद हो जाएगा खुद ही।
एक लास्ट सवाल आपसे, क्या अभी तक सीट को लेके बीजेपी से क्या बातचीत हुई, कितने सीट पे निषाद पार्टी चुनाव लड़ेगी, तो अभी तक इस पे कुछ बातचीत हुई है?
हम लोगों ने पूरे प्रदेश में सर्वे करा के केंद्रीय नेतृत्व और UTTARPRADESH नेतृत्व को सौंप दिया है और अच्छी सीटें मिलेंगी, अभी उस पर विचार हो रहा है, तो उम्मीद है कि कई दर्जन सीट मिलेगी।
बहुत बहुत धन्य धन्यवाद आपका। जिस तरह से डॉक्टर सूर्यभान यादव जो आ, निषाद पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं, इनका साफ तौर पे कहना है कि भाई मुकेश सहनी जिन मुद्दों को लेकर UTTARPRADESH में आए हैं, उन मुद्दों को लेकर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष सब सब जब पार्टी का गठन उन्हीं मुद्दों को लेकर हुआ, लगातार UTTARPRADESH में बने हुए और बीजेपी ने ये आश्वासन दिया है कि चुनाव से पहले हम आपके मुद्दों को सॉल्व कर देंगे।